दोस्तों, हर साल करीब 26 लाख लोग High cholesterol और इसकी वजह से होने वाली complications की वजह से असमय मौत के मुंह में चले जाते हैं। जब cholesterol हमारी बॉडी के अंदर बढ़ता है तो ये हमारी नसों के अंदर जम जाता है और वहाँ पे plaque formation करके अलग-अलग तरह की बीमारियाँ जैसे कि heart attack या stroke बनने का कारण बन सकता है। ऐसा नहीं है कि cholesterol हमारी बॉडी के अंदर दोस्तों अचानक से एकदम से रातों रात बढ़ जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Cholesterol बहुत धीरे-धीरे हमारी बॉडी में बढ़ता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब हमारी cholesterol बढ़नी शुरू होती है तो हमारे अंदर कोई ऐसे लक्षण नहीं आते हैं जिससे हमें ये पता चल सके कि cholesterol हमारा बढ़ रहा है। तो इसी वजह से बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हर एक एडल्ट, स्पेशली ऐसे लोग जिनकी फैमिली हिस्ट्री होती है High cholesterol या हार्ट डिजीज़ की, ऐसे सभी लोग अपनी डे टू डे लाइफ में कुछ एक ऐसे मेजर्स को अपना लें जिसकी वजह से उनके अंदर बढ़ने का जो खतरा है cholesterol के वो कम हो जाए। हाय एवरीवन, मेरा नाम dr saleem zaidi है। मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और मेरा मिशन है आपको सही रास्ता दिखाना, सही तरीके से गाइड करना, जिससे कि आप एक हेल्दी और डिजीज़ फ्री लाइफ जी सकें नेचुरल चीज़ों की मदद से। और इसी क्रम में आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ बहुत ही इफेक्टिव उपायों के बारे में जो कि अगर आप अपनी डे टू डे लाइफ में अपना लेंगे तो आपके अंदर cholesterol बढ़ने का जो खतरा है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा। इनफैक्ट अगर आपका cholesterol ऑलरेडी बढ़ा हुआ रहता है और आप इन उपायों को अपना लेंगे तो आप इस बढ़े हुए cholesterol को बहुत ही आसानी के साथ कम भी कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, जो भी फैट्स हम खाते हैं, चाहे वो घी की शक्ल में हो, चाहे वो तेल की शक्ल में हो, चाहे वो मक्खन की शक्ल में हो, या चाहे वो ऐसी चीज़ों की शक्ल में हो जिनके अंदर फैट्स होते हैं, ऑयल्स होते हैं, जैसे कि बादाम है या अखरोट है, ये सभी चीज़ें हमारी डाइट के अंदर मेन सोर्स होती हैं cholesterol का। ऐसा नहीं है कि सारे के सारे cholesterol या सारे के सारे फैट्स आपके लिए बुरे होते हैं। कुछ फैट्स आपके लिए हेल्दी भी होते हैं और कुछ फैट्स आपके लिए अनहेल्दी भी हो सकते हैं। अगर मैं हेल्दी फैट्स की बात करूं तो जितने भी अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं, यानी ऐसे फैट्स जो कि रूम टेम्परेचर पे जमते नहीं हैं, वो आमतौर पे आपके लिए हेल्दी माने जाते हैं, उसमें से ज़्यादातर हेल्दी होते हैं। वहीं जितने भी सैचुरेटेड फैट्स होते हैं, यानी ऐसे फैट्स जो कि रूम टेम्परेचर पे जम जाते हैं, घी की शक्ल में होते हैं या मक्खन की शक्ल में होते हैं, ये आपके लिए आमतौर पर अमूमन बुरे होते हैं। अगर मैं हेल्दी फैट्स की बात करूं, यानी अनसैचुरेटेड फैट्स की बात करूं, तो इसमें भी कुछ एक ऐसे फैट्स होते हैं जो स्पेसिफिकली आपके cholesterol प्रोफाइल को इम्प्रूव करने में आपकी मदद कर सकते हैं, यानी आपके बैड cholesterol को कम कर सकते हैं और आपके गुड cholesterol को बढ़ा भी सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे बेस्ट ऑयल या सबसे बेस्ट फैट अगर मैं आपको बताऊं आपके cholesterol प्रोफाइल को मैनेज करने के लिए, तो वो है ऑलिव ऑयल। अगर आपको असली ऑलिव ऑयल और वो भी रॉ फॉर्म में, वर्जिन फॉर्म में मिल जाए तो उससे बेस्ट आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है।
ऑलिव ऑयल के अंदर आपको मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स और पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स, जो कि दो किस्में होती हैं अनसैचुरेटेड फैट्स की, वो दोनों ही मिलती हैं और ये दोनों ही चीज़ें आपके cholesterol के लिए बहुत ही बढ़िया काम करती हैं। ये आपकी बॉडी के अंदर से इन्फ्लामेशन भी कम करती हैं और आपके जो एच डी एल cholesterol है, जो अच्छा cholesterol है, उसको बढ़ाती हैं और जो बुरा cholesterol है यानी एल डी एल है उसको कम करने का काम करती है। तो कहीं ना कहीं आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके साथ साथ अगर आप और चीज़ों की बात करें तो सूरजमुखी का तेल यानी सनफ्लावर ऑयल आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी हो सकता है। राइस ब्रैन ऑयल आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी हो सकता है। सरसों का तेल आपके लिए हेल्दी हो सकता है या मूंगफली का तेल है, ये भी आपके लिए हेल्दी होता है। तो ये कुछ एक ऐसे ऑयल्स हैं जो कि आप अपने डेली लाइफ में अपने खाना बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इन ऑयल्स को इस्तेमाल करने के लिए भी आपको एक चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है और वो ये कि जितने भी ये ऑयल्स हैं, चाहे वो कितने भी हेल्दी हों, इनको आपको हमेशा मॉडरेशन में इस्तेमाल करना है, यानी कम क्वांटिटी में, जितना कम से कम आप इस्तेमाल कर सकें उतना कम इस्तेमाल करना है। अब उसकी वजह यह है कि अगर आप इन अच्छे ऑयल्स को भी ज़्यादा क्वांटिटी में लेना शुरू कर देंगे तो उसकी वजह से इनका जो आपको अच्छा इफ़ेक्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, बल्कि उल्टा हो जाएगा और आपका cholesterol प्रोफाइल जो है वो बिगड़ना शुरू हो जाएगा। तो अच्छी चीज़ को भी आपको हमेशा मॉडरेशन में लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ एक और ऑयल जो कि बहुत ही बढ़िया चीज़ है आपकी हार्ट हेल्थ के लिए, आपके cholesterol के लिए, वो है फ़िश ऑयल। फ़िश की चर्बी से मिलने वाला जो ऑयल है दोस्तों, ये आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। ये भी आपके बुरे cholesterol को कम करने में और अच्छे cholesterol को बढ़ाने में आपकी मदद करता है। Cholesterol kam karne ke लिए दूसरी चीज़ जो कि आपको अपनी डाइट में अपनानी है वो है सॉल्यूबल फाइबर। सॉल्यूबल फाइबर एक तरह का डाइटरी फाइबर ही होता है, लेकिन ये ऐसा फाइबर होता है जो कि वाटर को एब्जॉर्ब करने की क्वालिटी रखता है, यानी ये वाटर को, पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके एक जेल टाइप का स्ट्रक्चर बना लेता है। और जब इस फाइबर को हम लोग खाते हैं तो हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के अंदर जाके ये जेल जो है ये एक्सपेंड करता है, cholesterol के साथ बाइंड करता है और cholesterol को हमारे ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब होने से रोक देता है और इसकी वजह से हमारा cholesterol कम होना शुरू हो जाता है। कुछ स्टडीज़ हुई हैं सॉल्यूबल फाइबर के ऊपर जिससे ये पाया गया कि सॉल्यूबल फाइबर आपके एलडीएल cholesterol को कम करने की ताकत रखता है। हालांकि सॉल्यूबल फाइबर का आपके एचडीएल cholesterol के ऊपर यानी गुड cholesterol के ऊपर कोई असर नहीं होता है, ना तो इससे एचडीएल बढ़ता है और ना ही घटता है और ना ही ट्राइग्लिसराइड्स के ऊपर इसका कोई भी असर पड़ता है। लेकिन एलडीएल जो कि एक बहुत ही बड़ा मेन कल्प्रिट है आपकी हार्ट हेल्थ को बिगाड़ने के लिए, उसके ऊपर इसका काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जो कि आप अपनी डाइट में ले सकते हैं। अगर आप सॉल्यूबल फाइबर किन चीज़ों में होता है ये जानना चाहते हैं तो दोस्तों जितने भी वेजिटेबल्स हैं या फ्रूट्स हैं, इन सभी के अंदर अमूमन आपको सॉल्यूबल फाइबर मिलता है। अगर बहुत ज़्यादा सॉल्यूबल फाइबर आप जानना चाहते हैं कि कौन सी चीज़ों में होता है तो ओट्स के अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्यूबल फाइबर पाया जाता है।
शिया सीड्स के अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्यूबल फाइबर पाया जाता है। बीन्स के अंदर यानी राजमा के अंदर और फलियों वाली जो सब्जियां होती हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्यूबल फाइबर पाया जाता है। भिंडी के अंदर बहुत ज़्यादा सॉल्यूबल फाइबर पाया जाता है और दालों के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में सॉल्यूबल फाइबर आपको मिलता है। राइस की अगर मैं बात करूं तो अगर आप ब्राउन राइस लेंगे तो उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको सॉल्यूबल फाइबर मिल जाएगा। तो ये चीज़ें आपको अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा लेनी चाहिए, जिससे आपकी जो बॉडी है उसके अंदर सॉल्यूबल फाइबर ज़्यादा पहुंचे और वहाँ आपका cholesterol का जो एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाए। दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि आपकी नॉलेज को फर्दर एनहांस करने में और आपको नई नई चीज़ें सीखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इंडिया की बिगेस्ट ऑडियो बुक लाइब्रेरी के बारे में, जिसका नाम है कुकू एफएम। कुकू एफएम दोस्तों एक ऐसी ऐप है जिसमें आपको 4000 से भी ज़्यादा ऑडियो बुक्स मिल जाती हैं और ये ऑडियो बुक्स आपको करीब करीब सभी अलग अलग टॉपिक्स पे मिल जाती हैं। आप चाहे कोई हाउसवाइफ हैं जो कि पेरेंटिंग टिप्स सीखना चाहते हैं, चाहे आप कोई स्टूडेंट हैं जो किसी ऐसे टॉपिक के बारे में सर्च कर रहे हैं जो आपके कोई प्रोजेक्ट का हिस्सा है, चाहे आप कोई बिजनेसमैन हैं जो कि नए नए बिजनेस आइडियाज़ जानना चाहते हैं या फिर फाइनेंस के बारे में फर्दर सीखना चाहते हैं, या फिर आप कोई हेल्थ एंड फिटनेस फ्रीक हैं जो कि अपनी सेहत को बढ़िया बनाने के लिए या कुछ अपनी बीमारी के बारे में कुछ जानना चाहते हैं या अपने आप को कैसे ज़्यादा हेल्दी बनाएं उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो इन सभी टॉपिक्स के बारे में आपको कुकू एफएम पे बहुत सारी अलग अलग ऑडियो बुक्स मिल जाएंगी। दोस्तों, ऑडियो बुक्स यानी ऐसी बुक्स जो कि आपको पढ़नी नहीं होती हैं, आपको सुननी होती हैं, क्योंकि सुनना आज की डेट में आपके लिए ज़्यादा आसान होता है। ये टाइम भी आपका कम कंज्यूम करता है और आपकी एनर्जी भी इसमें कम लगती है और आपको सीखने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी लगती है और आपके लिए ज़्यादा एंटरटेनिंग भी होता है। कुकू एफएम में आपको 4000 से भी ज़्यादा नॉन फिक्शन टाइटल्स मिल जाएंगे, यानी आपकी नॉलेज को बढ़ाने के लिए इसमें आपको करीब करीब हर तरह की ऑडियो बुक मिल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, आप हेल्थ से रिलेटेड ऑडियो बुक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इसमें सर्च करेंगे हेल्थ, तो आपकी स्क्रीन पे बहुत सारी ऐसी ऑडियो बुक्स आ जाएंगी जो कि हेल्थ से रिलेटेड होंगी। इसमें से आप चूज़ कर लीजिए अपनी पसंद के हिसाब से कि आपको कौन सी बुक ज़्यादा अच्छी लग रही है। एक बहुत ही अच्छी जो इसकी एक फ़ीचर है इस ऐप की वो ये कि आप जब कोई बुक चूज़ करते हैं तो वहाँ आपको एक ऑप्शन मिलता है उसकी समरी जानने का, यानी ये समरी एक या दो मिनट का ऐसा इंट्रोडक्शन होती है जिसमें आपको पता चल जाता है कि इस बुक के अंदर आप क्या-क्या चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इस समरी को सुनिए, अगर आपको अच्छी लगती है वो बुक तो आप उसको पूरा सुन सकते हैं। अलग-अलग चैप्टर्स में हर एक बुक को डिवाइड किया गया है तो उससे आपके लिए सुनना भी और उसको मैनेज करना भी अलग-अलग टाइम पे आसान हो जाता है। दोस्तों, आजकल के डिजिटल ज़माने में हम सोशल मीडिया पर और इधर-उधर अलग-अलग तरह की वीडियोस और चीज़ें और गेम्स डाउनलोड करने में बहुत सारा टाइम वेस्ट कर देते हैं। अगर यही टाइम हम कुछ अच्छा और नया सीखने के लिए लगाएं, जैसे कि मैं आपसे हमेशा ही कहता हूं कि रोज़ाना कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए, तो इस सीखने की वजह से आप अपनी लाइफ को और ज़्यादा एम्पावर कर सकते हैं, अपनी लाइफ को, अपनी ज़िंदगी को और बेहतर तरीके से जी सकते हैं और अपने बिजनेस को या अपने आइडियाज़ को और ग्रो कर सकते हैं।
तो आज ही इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए जो लिंक्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एक फीचर जो कि कुकू एफएम का पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है वो है इसका रीजनल लैंग्वेज में अवेलेबिलिटी, यानी इसमें जितनी भी ऑडियो बुक्स आपको मिलती हैं उनको आप अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी सुन सकते हैं। तो चाहे आप किसी भी रीजन को बिलोंग करते हैं या आप किसी भी लैंग्वेज को फॉलो करते हैं, आपको इन ऑडियो बुक्स को सुनने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, कुकू एफएम पर अभी फ़िलहाल एक सेल भी चल रही है, एक ऑफर भी चल रहा है जिसका नाम इन्होंने रखा है हर घर कुकू एफएम। इस सेल के दौरान अगर आप इनका पेड सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ये सेल 11 जून से लेके 19 जून तक वैलिड है, तो आपको इसी दौरान इस सेल का फ़ायदा उठाना है। सेल के दौरान इस डिस्काउंट का फ़ायदा लेने के लिए आपको एक Coupon Code की ज़रूरत पड़ेगी जो कि है घर फिफ्टी, जो कि इस समय आपकी स्क्रीन पर भी शो हो रहा है और ये Coupon Code आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो आज ही डाउनलोड करिए कुकू एफएम को, इस सेल का लाभ उठाइए, डिस्काउंट का लाभ उठाइए और अपनी नॉलेज को एम्पावर कीजिए। तो चलिए अब वापस आते हैं अपनी वीडियो के मेन टॉपिक पर और बात करते हैं अगले टिप के बारे में जो कि है एक्सरसाइज। दोस्तों, रेगुलर एक्सरसाइज करना आपकी बॉडी की फिटनेस के लिए ही नहीं, आपके cholesterol के लिए भी एक बहुत ही बेसिक रिक्वायरमेंट है। जो लोग रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं उनके अंदर cholesterol बढ़ने का जो खतरा होता है वो 50% से भी ज़्यादा कम हो जाता है। अगर आपका ऑलरेडी cholesterol बढ़ा हुआ है और आप रेगुलर एक्सरसाइज करना शुरू कर देते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर एचडीएल cholesterol बढ़ता है, यानी गुड cholesterol बढ़ता है, आपका टोटल cholesterol कम होता है, आपका एलडीएल cholesterol भी कम होता है और आपके ट्राइग्लिसराइड्स कम करने में भी आपको मदद मिलती है। रोज़ाना करीब 30 से 45 मिनट तक मॉडरेट से हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज अगर आप करते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होती है। दोस्तों, मोटे लोगों के अंदर cholesterol बढ़ने का खतरा पतले लोगों के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होता है। रिसर्च में पाया गया है कि अगर आप अपनी बॉडी वेट का 5 से 10% वज़न भी कम कर लेते हैं तो आप बहुत सिग्निफिकेंटली अपने एलडीएल cholesterol को, अपने टोटल cholesterol को, अपने ट्राइग्लिसराइड्स को कम कर सकते हैं। और अगर ये वेट आप 10% से ज़्यादा रिड्यूस कर लेते हैं तो, तो आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे आपका cholesterol प्रोफाइल कम करने में। दोस्तों, cholesterol kam karne ke लिए आपको अपने खाने पीने की हैबिट्स तो बदलनी ही होती हैं। इसके साथ साथ दो और बहुत इंपॉर्टेंट ऐसी हैबिट्स हैं जो अगर आपके अंदर पाई जाती हैं तो इनको आपको तुरंत छोड़ देना चाहिए। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट हैबिट जो कि आपको फ़ौरन छोड़ देनी चाहिए वो है स्मोकिंग। स्मोकिंग अगर आप करते हैं तो इससे आपकी बॉडी के अंदर एलडीएल cholesterol बढ़ता है और आपका एचडीएल cholesterol कम होता है। इसके साथ साथ स्मोकिंग आपकी नसों को सख्त बनाती है और आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का काम भी करती है। इसके साथ साथ दोस्तों दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है अल्कोहल। अगर आप अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं तो उसकी वजह से भी आपकी बॉडी के अंदर cholesterol बढ़ सकता है।
दोस्तों, cholesterol कम करने के लिए आपको अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को इस्तेमाल करना चाहिए। वैसे तो सभी तरह के वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आपको cholesterol कम करने में मदद करते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली ऐसे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जिसके अंदर पैक्टिन नाम का सॉल्युबल फाइबर ज़्यादा पाया जाता है, ये आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकते हैं। अगर मैं फ्रूट्स की बात करूं तो सबसे ज़्यादा पैक्टिन जो पाया जाता है वो पाया जाता है ऑरेंजेस के अंदर। तो ऑरेंजेस आप ले सकते हैं अपने cholesterol को कम करने के लिए। ऑरेंजेस के साथ साथ एप्पल के अंदर भी, एप्पल का छिलका जो होता है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है, तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आड़ू के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है, तो ये भी आपके लिए अच्छा है। और बनाना के अंदर यानी केले के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको पैक्टिन मिल जाता है। सब्जियों की अगर मैं बात करूँ तो भिंडी के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है, बीन्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है, राजमा के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है, शकरकंदी के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन होता है और टमाटर के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा पैक्टिन पाया जाता है। गाजर भी एक अच्छा सोर्स है पैक्टिन का। तो ये सभी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स अगर आप इस्तेमाल करते हैं रेगुलरली अपनी डाइट में, तो इसकी वजह से आपको cholesterol कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। दोस्तों, cholesterol से घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है इसको समझने की, इन बातों को जानने की कि क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है, और तभी आप सही मायनों में अपने cholesterol को काबू में रख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताई गए जो tips थे वो आपको cholesterol को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगे। इसके साथ साथ वीडियो में बताई गई जो ऐप थी उसको भी आप ज़रूर डाउनलोड करिएगा और इसमें देखिएगा कि आपको बहुत सारे और नए नए टॉपिक्स के बारे में जानने को मिल जाएगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है और अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए और आने वाले समय में वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.